Good morning everyone, welcome back to your channel Scientia. जैसे कि आप लोग जानते ही हैं, हमने साइंस और इन्वायरमेंटल स्टडीज़ की सीरीज़ स्टार्ट की हुई है। आज उसी को कंटिन्यू करते हुए हम हमारा नेक्स्ट चैप्टर करेंगे। अगर आप लोग भी पी टेट और CTET की प्रिपरेशन कर रहे हैं, please subscribe our channel Scientia. आपका ये जो एग्ज़ाम है ये बहुत इम्पोर्टेंट है, मीन्स इसी के बेसिस पे आप अपना नेक्स्ट एग्ज़ाम्स दे सकते हो, मीन्स जॉब के लिए। ठीक है जी। सो, आप क्या है अच्छे से ये वीडियोस देखिए सो that आपके एम सी क्यूज़ ईजिली सॉल्व हो सकें। Let us start. आज की हम हमारी सीरीज़ स्टार्ट करते हैं। <coughs> सॉरी, हमारा जो फर्स्ट है आज का जो टॉपिक है that is diseases. आज हम डिसीज़ेस के बारे में बात करेंगे कि डिसीज़ेस होती कैसे हैं, ठीक है जी, इनका मीनिंग क्या है, कौन-कौन से रीजंस हैं या इसकी कितनी टाइप्स हैं, इन सब के बारे में क्या है आज हम अच्छे से स्टडी करेंगे। Let us start. सबसे पहले डिसीज़ेस होती क्या हैं। देखिए, डिसीज़ेस एक एबनॉर्मल कंडीशन है हमारी बॉडी की, ठीक है जी, जिसमें जो हमारी बॉडी को क्या है अफेक्ट करती है। क्लियर है, स्ट्रक्चरली भी बोल सकते हैं और फंक्शनली भी बोल सकते हैं, हमारी बॉडी को अफेक्ट करे। हम डिसीज़, देखिए डिस का मतलब होता है नो, हम यूज़ करते हैं ना डिसयूज़, डिसमिस, ठीक है जी। ईज़ का मतलब होता है जो कंफर्ट ना दे, ईज़ का मतलब ऐसे कंफर्ट होता है, ठीक है जी, ईज़ का कंफर्ट। तो डिसीजेस का मतलब होता है नॉट कंफर्ट, अगर ऐड करें तो ऐसे बनेगा नॉट कंफर्ट, ठीक है जी। जब हम, हम कंफर्टेबल ना फील करें, हमारी बॉडी को कोई भी वर्क करना अच्छा ना लगे, किसी से बात करने का मन ना हो, क्लियर। जब क्या है हमारी बॉडी को मीन्स है अच्छा फील ना हो, या बोल सकते हैं कोई भी काम करने के लिए हमारा मन ही ना करे, उन सबको क्या बोलते हैं डिसीजेस। जब हम मेडिसिन्स पे डिपेंड हो जाएं, क्लियर है, हमारा कुछ खाने को भी मन नहीं करता, आप लोगों को पता ही है, फीवर भी हो जाता है तो, अ, हमारी जीभ का टेस्ट ही बदल जाता है, क्लियर। तो डिसीजेस क्या है जो हमारी पूरी बॉडी पे अफेक्ट करती हैं, उनको बोलते हैं डिसीजेस, क्लियर है जी। नेक्स्ट बात करते हैं हेल्थ। हेल्थ क्या होती है? देखिए हेल्थ का मीनिंग क्या है, एक ऐसी स्टेट जिसमें एक पर्सन क्या है इतना मीन्स एबल हो कि वो फिजिकली, मेंटली एंड सोशली कोई भी काम कर सके, ठीक है जी। फंक्शन का मीनिंग ही यही है, एक पर्सन जो फिजिकली फिट हो, मेंटली फिट हो और सोशली फिट हो, उसको क्या बोलते हैं, एक हेल्दी पर्सन, क्लियर है जी। देखिए अब अगर हम मीन्स, अ, रेस लगाते हैं या साइकिलिंग करते हैं, अगर हमें सांस नहीं चढ़ता तो हम फिजिकली फिट हैं, बट अगर साथ में हमारे माइंड में कोई टेंशन है काम करना अच्छा नहीं लग रहा, हम कोई हर चीज़ क्या है, छोटी छोटी चीज़ क्या है भूल जा रहे हैं, तो दैट मीन्स हम फिट नहीं है, हम हेल्दी नहीं है। फिजिकली फिट चाहे हैं बट मेंटली फिट नहीं है ना। तो हेल्दी में तीनों कॉम्पोजिशंस आएंगी, फिजिकली, मेंटली एंड सोशली। आप फिजिकल फिट हो साइकिलिंग चलाने पे, मेंटली अगर आप में, आप में कोई स्ट्रेस नहीं है, ठीक है, एंड सोशली बात करें, आप सोसाइटी में रहते हैं जहाँ पे बहुत सारे पीपल्स रहते हैं, ठीक है जी, बहुत सारे पीपल हैं, अगर वहाँ पे आप क्या मेंटेनेंस रखते हैं, क्लीनिंगनेस रखते हैं, सफाई रखते हैं, ठीक है जी, आप गार्बेज को ऐसी कहीं पे नहीं फेंकते, क्लियर है, आप अच्छे से किसी से बात कर सकते हैं, दैट मीन्स आप सोशली क्या है, फिट है, उसको बोला जाता है हेल्दी। क्लियर। नेक्स्ट हम बात करते हैं साइंस एंड सिम्टम्स। इससे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं, वेट, हाँ जी, इससे पहले मैं आपको बता दूं, just a second, yes, diseases और इलनेस में क्या फ़र्क है। देखिए जो डिसीजेज होती हैं ये लॉन्ग टर्म है, ठीक है जी, जो लंबे टाइम के लिए हम किसी प्रॉब्लम में आ जाएं, ऐसी प्रॉब्लम नहीं, हेल्थ के रिलेटेड प्रॉब्लम, उसको क्या बोलते हैं, डिसीजेस। बट इलनेस क्या होता है, इलनेस क्या होता है, पेन होना किसी चीज़ में। अगर आप देखिए, ऐसा नहीं भी आपको देखिए आपने वर्कआउट किया और आपके लेग्स पेन होने लग गए, दैट इज़ इलनेस, थोड़े टाइम के लिए, that is not a diseases, diseases नहीं है ये, इलनेस जस्ट पेन होना हमारी लेग्स में या हमारी बैक में, ठीक है जी, वर्कआउट करने के बाद या कोई काम करने के बाद, that is illness. Clear. Next is a sign and symptoms. देखिए साइंस क्या होते हैं, जो दूसरों को पता चले, अदर नोटिस करें, नोटिस बाय अदर्स, डॉक्टर्स, हमारी फैमिली, हमारे फ्रेंड्स, वो नोटिस करें, दैट इज़ साइंस। सिम्टम्स होते हैं जो पर्सन खुद फील करे, ठीक है जी, हमारी जो पर्सन की खुद की कंडीशन है वो खुद फील कर सके। ये क्या है, ऑब्जेक्टिव है, विजिबल है, आप क्वांटिफाइड कर सकते हो, वेरीफाई कर सकते हो ये क्या कौन सी चीज़ के हो रहे हैं, आपको कौन से साइंस हैं, क्लियर है, आप देख सकते हो, दूसरा भी देख सकता है। सिम्टम्स ये सब्जेक्टिव है, फिजिकली नहीं देख सकते, ना ही इनको वेरीफाई किया जा सके। क्लियर। जैसे साइंस किस किस के, हाई टेम्परेचर, आपको फीवर है, low blood pressure, high blood pressure, wound कोई जख्म हुआ है, आपकी पल्स रेट बढ़ी हुई है, इनके अलावा आपकी बॉडी पे रैशेज़ हैं, ठीक है जी, आपकी बॉडी पे रैशेज़ हैं, क्लियर है, डॉक्टर भी देख सकते हैं, आप भी देख सकते हैं। चिकन पॉक्स हुआ है, चिकन पॉक्स में आपकी बॉडी में दाने हो जाते हैं, आपकी नोज़ में से ब्लीडिंग आ रही है, दैट मीन्स आप क्या है, उनको क्या है, देख सकते हैं। क्लियर है जी। उनको क्या बोला जाता है, साइंस बोला जाता है, जिनको आप भी देख सकें और जो सामने वाला पर्सन है वो भी देख सके। बट अगर हम बात करें अब सिम्टम्स की, सिम्टम्स क्या होते हैं? सिम्टम्स वो होते हैं जो क्या है, आप सिर्फ फील कर पाते हो, ठीक है, देख नहीं पाते हो ना। एग्जाम्पल्स क्या है आपकी, शिवरिंग होना, कांपना, डिजीनेस, चक्कर आने या टायर्डनेस, थकावट होनी, इनके अलावा आपका हेडेक होना, ठीक है, हेडेक होना, स्टमक पेन होना, क्लियर है, किडनी स्टोन, किडनी में स्टोन है अगर आपके, तो ये जो सब चीज़ें हैं आप जस्ट फील कर सकते हो। किडनी स्टोन में बहुत ज़्यादा पेन होता है, क्लियर है, बट आप लोग क्या है, दूसरा पर्सन नहीं देख सकता, उसको तो लगता है ऐसी ड्रामे कर रहा है या ऐसी नाटक कर रहा है, नो, बट वो रियल में बहुत ज़्यादा पेन होता है। हेडेक का कई बार टेम्परेचर नहीं भी होता, मीन्स फीवर नहीं होता, उसके अलावा भी आपको हेडेक होता है। Stomach pain due to food food poisoning, या हम बोल सकते हैं खाना ज़्यादा खा लिया या मीन्स फास्ट फूड खा लिया जो हेल्दी नहीं है हमारी बॉडी के लिए, उसकी वजह से भी क्या है हमें स्टमक पेन वगैरह हो जाता है। ठीक है जी, ये कुछ सिम्टम्स हैं जो आप फील कर सकते हो। अगर आपको पेन हो रहा है आप फील कर सकते हो, सामने वाला पर्सन नहीं फील कर सकता। क्लियर है, ठीक है जी। जैसे आप स्कूल में जाते हो तो आप बोल देते हो कि हेडेक हो रहा है, ठीक है जी, स्टमक पेन हो रहा है। कई बार टीचर्स को लगता है कि आप झूठ मूठ का बोल रहे हो, ठीक है, बट नहीं, कई बार रियलिटी में भी होता है, आप फील कर रहे हो, दूसरे वाला पर्सन वो फील नहीं कर सकता। ठीक है जी। नेक्स्ट हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ डिसीजेस। डिसीजेस की कौन कौन सी टाइप्स हैं? देखिए ये टू टाइप्स में डिवाइड है। एक तो ड्यूरेशन मीन्स टाइम के अकॉर्डिंग, एक रीजंस, आपको कौन से कारण की वजह से डिसीजेज हो रही है। ड्यूरेशन के टू टाइप्स हैं, एक तो है क्रॉनिक डिसीजेस, एक है एक्यूट डिसीजेस। ठीक है जी। और रीज़न भी टू टाइप में, एक हेरिडिटी जो आपको पेरेंट्स से मिलती है अपने बच्चों को, और एक्वायर्ड डिसीजेज जो आपको किसी दूसरे से आपने एक्वायर की हैं, ली हैं। ठीक है जी। जैसे देखिए क्रॉनिक डिसीजेस की बात करते हैं सबसे पहले। क्रॉनिक डिसीजेज वो डिसीजेज हैं जो लॉन्ग टर्म तक चलें, लॉन्ग टर्म डिसीजेज होती हैं क्रॉनिक डिसीजेज, लॉन्ग टाइम के लिए चले, लंबे समय तक, जैसे कैंसर। कैंसर तो एक ऐसी डिसीज़ है जब तक बन, उस पर्सन की डेथ ना हो जाए ना, ये छोड़ती नहीं है। आजकल तो इसकी बहुत सारे क्या है मेडिसिन्स आ गई हैं, हम कीमोथेरेपी करते हैं, बट अदरवाइज़ अगर इसकी बात करें तो ये डिसीज़ जब तक पर्सन की डेथ ना हो जाए तब तक पीछा नहीं छोड़ती। ठीक है जी।
डायबिटीज़, डायबिटीज़, ठीक है जी, ये पूरी उम्र चलती है ये भी, ठीक है जी। ये, ये किसकी वजह से होती है? हमारी बॉडी में जब इंसुलिन काम करना बंद कर देता है। नेक्स्ट एक्यूट डिसीजेस, ये शॉर्ट टर्म है, शॉर्ट टाइम के लिए हो जो, उसको क्या बोलते हैं? एक्यूट डिसीजेस। जैसे कि कोल्ड हो जाना, फीवर, वायरल फीवर बोल दिए बोल देते हैं, चिकन पॉक्स, ठीक है, ये कुछ टाइम के लिए होते हैं। कोल्ड लगा लीजिए दो चार दिनों के लिए, फीवर लगा लीजिए चार पाँच दिनों के लिए, ठीक है जी। उसके बाद क्या, जब आप मेडिसिन ले लेते हो तो वो क्या है, कम होने लग जाता है। Chicken pox, pox sorry three और फोर डेज़ के लिए, ठीक है जी। आप क्या है, मीन्स बोल सकते हो ये जो डिसीज़ हैं कुछ टाइम के लिए रहती हैं, फिर क्या है ठीक हो जाती है, मीन्स शॉर्ट टाइम के लिए, शॉर्ट टाइम ड्यूरेशन होता है इनका। क्लियर। नेक्स्ट क्या है, रीजंस की वजह से जो डिसीजेज होती हैं, देखिए ड्यू टू रीजंस, एक तो हेरिडिटी डिसीजेज जो हेरिडिटी की वजह से हो, क्लियर। जैसे इसके साथ साथ डाउन सिंड्रोम के अलावा भी बोल सकते हैं, जैसे कलर ब्लाइंडनेस, बच्चों को कलर ब्लाइंडनेस हो जाता है, उनकी पेरेंट्स से हेरिडिटी से मिला होता है, पेरेंट्स को प्रॉब्लम होती है कलर्स को डिस्टिंग्विश करने की, वैसे ही बच्चों को हो जाती है, कलर ब्लाइंडनेस बोलते हैं इसको, कलर ब्लाइंडनेस, कलर में डिस्टिंग्विश नहीं कर पाता बच्चा। क्लियर है जी। डायबिटीज़ एक ऐसी डिसीज़ है, कई बार क्या है ये हेरिडिटी में होती है, ठीक है जी। नेक्स्ट इज़ एक्वायर्ड डिसीजेस, जो एक्वायर की हूँ, ये टू टाइप्स में आगे डिवाइड है, एक तो होगी इन्फेक्टस डिसीजेस, एक non infectious diseases. Infectious diseases होती है जो हमें कोई ना कोई पैथोजन से मिली हो, लिविंग ऑर्गेनिज्म से मिली हो, मींस बैक्टीरिया से, फंगी से, ठीक है जी, इन सबसे मिली हो, उनको बोलते हैं इन्फेक्टस डिसीजेस। और जो हमें क्या है ह्यूमन को बाय सेल्फ मीन्स हमारी बॉडी में डिसफंक्शनेबल हो, जब हमारी बॉडी का कोई पार्ट क्या है काम ना करे, उसकी वजह से हो, उसको बोलते हैं नॉन इन्फेक्टस डिसीजेस। जैसे इन्फेक्टस डिसीजेस की बात करें, कॉमन कोल्ड, फ्लू, ठीक है जी। इसके अलावा आजकल कोविड नाइन्टीन, देखिए चेंज कर लूँ, वेट, हाँ जी, कोविड, कोविड किसकी वजह से होता है? वायरस की वजह से हो रहा है, एक दूसरे से, एक पर्सन से दूसरे पर्सन में फैल रहा है, तभी बोल रहे हैं ना मास्क लगा के रखिए, हैंड वॉश कीजिए, दूर रहिए, मीन्स दूसरे के पर्सन के ज़्यादा फिजिकल कांटेक्ट ना कीजिए, ठीक है जी, सो that वो आप पे ना आए, वो डिसीजेस क्या है स्प्रेड ना हो। क्लियर। नॉन इन्फेक्टस डिसीजेस जो स्प्रेड नहीं होती, ठीक है जी, हमारे डिसफंक्शन की वजह से होती है। डायबिटीज़, हार्ट कैंसर लगा सकते हैं, heart cancer sorry heart attack, cancer, ये सभी क्या है जो क्या है नॉन इन्फेक्टस डिसीजेज हैं। Clear. Let us discuss deeply their types. सबसे पहले इन्फेक्टस डिसीजेज और non infectious diseases. Infectious diseases external factors की वजह से होती है, जो बाहर वाले फैक्टर्स हैं उनकी वजह से होती है, ठीक है जी। बट ये इंटरनली होती है, बॉडी का कोई फंक्शन अगर काम ना करे उसकी वजह से होती है। इन पे क्या है, पैथोजेंस अटैक करते हैं, bacteria, fungi, virus, worms, protozoans, ठीक है जी। इनमें क्या है, लिविंग ऑर्गेनिजम्स के, लिविंग पैथोजेंस के अलावा जो कोई फैक्टर क्या है अफेक्ट करे हमारी बॉडी को, ठीक है जी। इन्फेक्शन में क्या है, एक पर्सन से दूसरी पर्सन में ट्रांसमिट होता है फिजिकल कंटेक्ट करके, सेक्सुअल कंटेक्ट से या कोई भी medium, air, water, food, insect से, क्लियर। और जो नॉन इन्फेक्टस डिसीजेज है ये ट्रांसमिट एक पर्सन से दूसरे पर्सन में नहीं होता, बस आ, क्या है, हेरिडिटी में मिल सकता है। ये मीन्स एक पर्स बच्चे को अपने पेरेंट्स से ज़रूर मिल सकती है, बट वैसे कोई ऐसा नहीं है कि आप आ, कोई डाई कैंसर वाले पर्सन के पास बैठे तो आपको कैंसर हो जाएगा, नो। आप डायबिटीज़ वाले पर्सन के साथ बैठो तो आपको डायबिटीज़ हो जाएगी, नो, ऐसा नहीं होता, ठीक है जी। बट इन्फेक्टस में होता है, अगर आप कोई भी कोल्ड वाले पर्सन जिसको कॉमन कोल्ड हुआ है उसके पास बैठते हो तो आपको हो सकता है, ठीक है जी। चिकन पॉक्स वाले पर्सन के पास बैठते हो तो आपको चिकन पॉक्स हो जाएगा। ये ऐसे भी बोला जाता है घर पे छोंक भी नहीं लगाते क्योंकि फिर वो उसके साथ क्या है जो मोलिक्यूल्स मिल जाते हैं, ठीक है जी, फूड में, तो क्या है इसकी वजह से वो डिसीजेस दूसरे पर्सन में क्या है फैलती है, जो उनमें के उस एयर में क्या करता है, ब्रीथ करता है, तो उसको वो डिसीजेस क्या है फेस करनी पड़ जाती है, ठीक है जी। जैसे चिकन पॉक्स बोल देते हैं। अब एक पर्सन है यहाँ पे, यहाँ पे दूसरा पर्सन है, इसने क्या है छींक दिया, ठीक है जी, खांसी की, कफ की, ठीक है, तो जो मोलिक्यूल्स हैं वो क्या है इस पर्सन से दूसरी पर्सन में चले जाएंगे थ्रू एयर, एयर की वजह से, तो इस पर्सन को भी वो डिसीजेस का है फेस करनी पड़ जाएगी, ठीक है जी। इस पर्सन की वजह से दूसरे पर्सन को भी क्या है वो डिसीजेस फेस करनी पड़ जाएगी। That is known as infectious diseases. कौन सा एजेंट था यहाँ पे, एयर, क्लियर। नेक्स्ट हम बात करते हैं मीन्स ऑफ स्प्रेड। स्प्रेड के कौन कौन से मीन्स है, जैसे वायरस, बैक्टीरिया, फंगी, प्रोटोजोआ और वॉर्म्स। वायरस की वजह से कौन सी डिसीजेज होती है, common cold, dengue fever, AIDS या कोविड बोल सकते हैं, कोरोना वायरस की वजह से हो रहा है, ठीक है जी। Bacteria, typhoid fever, TB, tuberculosis, anthrax, cholera की वजह से हो रहा है, ठीक है जी। फंगी में बहुत सारी इन्फेक्टस डिसीजेज होती हैं। प्रोटोजोआ में मलेरिया, काला अजर, वॉर्म्स में वॉर्म इन्फेक्शन, जैसे हम बोलते हैं ना क्या है हमारी बॉडी पे रैशेज हो जाते हैं, ये इंपॉर्टेंट है सारी, ठीक है जी। फंगी की वजह से लगा लीजिए, वॉर्म की वजह से ऐसे रेड रेड क्या है दाद सा पड़ जाता है, उसको क्या बोलते हैं, जो डिसीजेज वॉर्म की किसी मीन्स प्रोटोजोआ की वजह से हो। क्लियर है जी? आपने ये ध्यान रखना है कौन कौन से स्प्रेड्स हैं मीन्स डिसीजेस को स्प्रेड करने के कौन कौन से मीन्स हैं। देखिए ये हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं इन्फेक्टिव डिसीजेज एक पर्सन से दूसरे पर्सन में फैलती हैं। ठीक है जी फिजिकली कांटेक्ट करने से या सेक्सुअल कांटेक्ट करने से एयर से वाटर से या फ़ूड और वेक्टर से। क्लियर है? अगर हम बात करें एयर से कौन सी है कॉमन कोल्ड टीबी ठीक है जी निमोनिया ये कुछ क्या है डिसीजेज़ हैं जो एयर की वजह से क्या है फैलती हैं। इसके अलावा भी बहुत सारी हैं। जैसे फिर से बात करेंगे कोविड की, क्योंकि आजकल ये चल रहा है ना तो इसीलिए बता रही हूँ। वाटर की वजह से कोलरा, ठीक है जी, अमीबा डेंस्ट्री, क्लियर है, इनकी वजह से हो जाता है। थ्रू वेक्टर्स, जैसे वेक्टर्स कौन से हैं, जैसे मॉस्किटोज़ की वजह से, फ्लाइज़ की वजह से, मलेरिया होना मॉस्किटो की वजह से, डेंगू हो जाता है, येलो फीवर हो जाता है, जॉन्डिस भी बोल देते हैं, ठीक है, पीलिया। फ्लाइज़ की वजह से टाइफाइड होना, ट्यूबरक्लोसिस, डायरिया, ठीक है जी, ये सारी डिसीजेज मक्खियों की वजह से होती है जब वो फूड पे बैठती हैं और वही फूड क्या आप टेक इन कर लेते हो, ठीक है जी, तो आपको क्या है कुछ डिसीजेज़ क्या है फेस करनी पड़ जाती हैं, ठीक है जी। नेक्स्ट क्या है through sexual contact, sexual contacts की वजह से एड्स डिसीजेज होती है। देखिए अगर आप एक पर्सन का इंजेक्शन दूसरे पर्सन को लगा सकते हो, ठीक है, जो एड्स से सफरिंग है, तो दूसरे पर्सन को भी एड्स हो जाता है, ठीक है जी। या फिर मदर को अगर एड्स की प्रॉब्लम है तो प्रेगनेंसी के बाद क्या है, अगर वो प्रेग्नेंट है तो बच्चे को भी क्या है वो डिसीजेज हो जाती हैं। नेक्स्ट अगर बात करें हम थ्रू ब्रेस्ट फीडिंग, जब बच्चे को फीड करती है मदर तब भी क्या है उनको आ, क्या है कुछ डिसीजेज़ हैं इन चीज़ों की वजह से क्या है फैलती हैं, ठीक है जी। Next, thank you so much अगर आपको video, thank you so much अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है, क्लियर है जी। अगर आपका कोई भी डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं, लाइक कीजिए वीडियो को, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। आप आज हमने क्या क्या किया है एक बार देख लेते हैं। डिसीजेस क्या होती हैं, ठीक है जी, इनकी डेफिनेशन की है हमने, मीन्स जिसमें हम कंफर्ट ना हो, हमने डिसीजेज़ और इलनेस में डिफरेंस किया, क्लियर, साइंस और सिम्टम्स में डिफरेंस, डिसीजेज़ की कौन कौन सी टाइप्स हैं, ठीक है जी, उनके जो एग्जाम्पल्स की जो एग्जाम्पल्स हैं वो इम्पोर्टेंट हैं, एग्जाम्पल्स हर एक की इम्पोर्टेंट है, ठीक है जी। मीन्स ऑफ सेपरेशन, स्प्रेड क्या होती है, मीन्स के बारे में किया, ये भी इम्पोर्टेंट है, ठीक है, आपने ध्यान रखना है। Thank you so much. अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है लाइक कीजिए।